Hello students, welcome to Winner Institute. मैं Arkaprabha Mukherjee आपके लिए लेकर आ गए हैं the Hindu editorial analysis of seventh of February 2024। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का the Hindu editorial analysis. I think I am audible, एक बार चेक कर लेते हैं। I think I am audible. हाँ ठीक ठीक, आवाज सही आ रहा है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप Winner Institute के साथ अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दिया गया है W W W dot Winner Institute India dot com. अगर आप यहाँ पे ऑफलाइन बैचेस में अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं, उसके साथ साथ अगर आप ऑनलाइन बैचेस में भी अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड किया गया है। ध्यान में रखना, Winner Institute के दो ब्रांचेस हैं, एक नागपुर दूसरा पुणे में। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि आज का the hindu editorial analysis में कौन-कौन से एडिटोरियल हमें देखने को मिल रहा है द हिंदू के तरफ से। ठीक है, तो अगर आप खुद से भी पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे द हिंदू डॉट कॉम जो वेबसाइट है वहां पे विजिट करके आप ओपिनियन सेक्शन में जाके जो आप यहाँ पे एडिटोरियल को पढ़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो एडिटोरियल यहाँ पे हमें दिख रहा है। सबसे पहला किसके ऊपर है, देखिए चंडीगढ़ में जो यहाँ पे जो मेयर का जो इलेक्शन हुआ उसको लेके जो है बहुत यहाँ पे न्यूज चल रहा है कि वहां पे जो, आ, यहाँ पे जो इलेक्शन जो हुआ उसमें जो है बहुत सारा घपला था, उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे। तो ऐसा लग रहा था कि इसको जो है रिग किया गया है इलेक्शन को। तो उसी के ऊपर जो है आज का फर्स्ट एडिटोरियल है कि उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का रिमार्क क्या है। ठीक है, सेकंड जो है वो किसके ऊपर है, जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो, आ, जिसका रिपोर्ट हम लोगों को कल देखने को मिलेगा। ठीक है, आ, कल फरवरी 8 है तो हम लोगों को मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जो रिपोर्ट देखने को मिलेगा तो उसी के ऊपर है कि आरबीआई के पास अभी जो है वक्त है, आरबीआई के पास जो है अपने हिसाब से अपने जो पॉलिसी स्टांसेस हैं उसको चेंज करने का जो वक्त है, तो उसी के ऊपर जो है आज का सेकंड एडिटोरियल है। सेकंड एडिटोरियल जो है बच्चों Banking जो aspirants हैं या फिर जो इकोनॉमिक्स के लिए बहुत ही एक इंपॉर्टेंट ये एक एस्पेक्ट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है सेकंड एडिटोरियल। ठीक है, तो ध्यान से समझना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का the hindu editorial analysis. इसमें जो फर्स्ट एडिटोरियल है उसका वोकैब से सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे। पहला जो वर्ड है वो क्या है, ट्रेवेस्टी। ट्रेवेस्टी क्या है, नाउन है। पहला जो वर्ड, जो वर्ड है वो क्या है, ट्रेवेस्टी। ठीक है, ट्रेवेस्टी का मतलब क्या है कि मान लो ऐसा कोई चीज जिसका जो क्वालिटीज होना चाहिए वो असल में है नहीं, उससे डिग्रेड हुआ है। जैसे मान लो यहाँ पे जो मेयर का इलेक्शन है उसका जो प्रोसेस था, जिस हिसाब से मेयर का इलेक्शन होना चाहिए था वैसे हुआ नहीं, इसको रिग किया गया, तो उस सिचुएशन को हम लोग क्या कहेंगे, ट्रेवेस्टी हम लोग कहेंगे। So something that does not have the qualities और values that it should have in a way that is often shocking और ऑफेंसिव। अगर वो अगर शॉकिंग हो, अगर वो अगर ऑफेंसिव हो, then उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम लोग ट्रेवेस्टी हम लोग कहेंगे।
देन क्या है स्टिंगिंग। स्टिंगिंग क्या है, वर्ब है। स्टिंगिंग का मतलब क्या है कि मान लो किसी के अगेंस्ट में कोई अगर रिमार्क, कोई अगर ऐसा अगर बात किया जाए किसी को जिससे क्या है उसको दुख पहुंचे, ठीक है, देन उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम लोग स्टिंगिंग हम लोग कहेंगे। देन जो वर्ड है वो क्या है, अपैलिंग। अपैलिंग क्या है, एडजेक्टिव है। अपैलिंग ध्यान रखना, अपैलिंग का मतलब क्या है कि ऐसा कोई चीज जो क्या है किसी को शॉक प्रोवाइड करे या फिर कोई अगर किसी को दुख पहुंचाए या फिर कोई गलत चीज है, ठीक है, कि किसी को शॉक में डाल दे, उसे हम लोग क्या कहेंगे, अपैलिंग हम लोग कहेंगे। देन जो वर्ड है वो क्या है, डिफेसिंग। डिफेसिंग जो है डिफेस से आया है, उसके साथ आईएनजी ऐड हुआ है तो बन गया ये जीरन, ठीक है। डिफेसिंग का मतलब क्या है कि मान लो कोई भी चीज को अगर स्पॉइल कर देना, किसी भी चीज को खराब कर देना, उसे जो है कहा जाता है डिफेसिंग। जैसे यहाँ पे जो इलेक्शन है उसको जो है स्पॉइल कर दिया गया है, जो उसका यहाँ पे जो प्योरिटी था, प्योरिटी को जो है यहाँ पे स्पॉइल किया गया है, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, डिफेसिंग हम लोग कहेंगे। Then put off. Put off का मतलब क्या है, पुट ऑफ जो है सबसे पहले बात तो ये क्या है, फ्रेजल वर्ब है। फ्रेजल वर्ब का मतलब क्या है, वर्ब के साथ प्रीपोजिशन, ठीक है। पुट क्या है, वर्ब है, पुट क्या है, वर्ब है, ये क्या है, प्रीपोजिशन है, ठीक है। तो बन गया फ्रेजल वर्ब, वर्ब के साथ प्रीपोजिशन बन गया फ्रेजल वर्ब। तो पुट ऑफ का मतलब क्या है, किसी भी चीज को पोस्टपोन कर देना, उसे जो है हम लोग पुट ऑफ कहते हैं। Then show off hands. Show off hands क्या है, फ्रेज है। शो ऑफ हैंड्स का मतलब क्या है कि मान लो ऐसा कोई वोट अगर लिया जा रहा है जहां पे क्या है लोग जो है अपने आ, जो वोट हैं उसको कैसे आ, आ, जो है वोट दान वहां पे कर रहे हैं, अपना हाथ खड़ा रह के जो है सहमति दे रहे हैं, देन उसे जो है हम लोग क्या कहते हैं, शो ऑफ हैंड्स कहते हैं। A vote carried out among a group of people by the raising of hands, अगर वो अगर हाथ रेज करके अगर वोट कर रहा है देन उसे हम लोग क्या कहेंगे, show of hands with numbers typically being estimated rather than counted. जहां पे क्या है नंबर्स को जो है एस्टिमेट किया जाता है, काउंट नहीं किया जाता। देन डूबियस, डूबियस क्या एडजेक्टिव है। डूबियस का मतलब क्या है, डाउटफुल। ये हम लोगों ने पहले भी किया है कि मान लो जिसका कोई ओपिनियन अगर सही नहीं है, आ, वो अगर सेटल्ड ओपिनियन नहीं है या फिर कोई डाउटफुल चीज को हम लोग क्या कहेंगे, डूबियस हम लोग कहेंगे। देन आ जाते हैं ब्रेजनली। ब्रेजनली क्या है, एडवर्ब है। ब्रेजनली का मतलब क्या है, ऐसा कोई चीज जो क्या है शेमलेस हो, जो क्या है बोल्ड हो, ठीक है, उसे जो हम लोग क्या कहेंगे, ब्रेजनली हम लोग कहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट editorial. क्या बोला जा रहा है कि ट्रेवेस्टी इन चंडीगढ़। तो बोला जा रहा है कि ट्रेवेस्टी इन चंडीगढ़ यानी कि चंडीगढ़ में जो इलेक्शन प्रोसेस हुआ है जैसा होना चाहिए था वैसा हुआ नहीं है। ट्रेवेस्टी का मतलब ही यह है कि जो जैसा होना चाहिए वैसा अगर ना हो रहा है देन उसे हम लोग क्या कहते हैं, ट्रेवेस्टी। तो travesty in Chandigarh on, uh, mayoral election and the Supreme Court of India's remarks. तो किसके ऊपर बातचीत किया जा रहा है, मेयर का election and Supreme Court of India का जो रिमार्क्स है उसके ऊपर जो है यहाँ पे बातचीत किया जा रहा है।
Manner in which mayor poll was manipulated, तो बोला जा रहा है कि जिस मैनर से मेयर का जो पोल है उसको जिस मैनर से मैनिपुलेट किया गया has grave implications for democracy, उसका जो है बहुत ही जो है खराब एक इंप्लीकेशन देखने को मिल रहा है किसके लिए, हम लोगों का कंट्री का डेमोक्रेसी के लिए। यानी कि जिस तरीके से मेयर का पोल को यहाँ पे मैनिपुलेट किया गया है, यहाँ पे मेनली किसके ऊपर आरोप दिया जा रहा है, बीजेपी गवर्नमेंट के ऊपर, कि बीजेपी गवर्नमेंट ने जैसे इस आ, पूरा प्रोसेस को जैसे मैनिपुलेट किया है तो इससे जो है हम लोगों का कंट्री का डेमोक्रेसी में जो है ये जो है ये ग्रेव इंप्लीकेशन जो है ये डाल रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या बोला जा रहा है कि the Supreme Court of India, Ayush good morning sir, very good morning Ayush. क्या बोला जा रहा है कि the Supreme Court of India's stinging remarks, तो बोला जा रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का यहाँ पे जो रिमार्क्स हैं वो क्या है, स्टिंगिंग का मतलब क्या, जो पेन प्रोवाइड कर रहा है, कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जो रिमार्क्स हैं इसके ऊपर वो क्या है, पेन प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो the Supreme Court of India stinging remarks on the manner in which the mayor of Chandigarh was elected has confirmed, तो जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का यहाँ पे जो पेनफुल रिमार्क है वो ये इंडिकेट करता है कि जो मेयर ऑफ चंडीगढ़ का जो इलेक्शन यहाँ पे हुआ था has confirmed suspicion that the victory of Manoj Shankar, तो बोला जा रहा है कि इस, इस बात पे जो है अभी शंका हो रहा है कि यहाँ पे जो जीत हुआ है किसका, मनोज शंकर का यहाँ पे जो जीत हुआ है, the Bharatiya Janata Party candidate जो क्या है बीजेपी के कैंडिडेट है, वाज ऑब्टेन्ड थ्रू मैनिपुलेशन, उसे जो है मैनिपुलेशन से जो है वो वोट जीता है, असल में वो जीतने वाला नहीं था, ऐसा लग रहा है कि वो जो है मैनिपुलेशन से जो है ये वोट को जीता है। After viewing footage of the videographed electoral process, अब देखो ये जो है सामने आया था, ठीक है, ये हर जगह ट्विटर, ट्विटर यानी कि जो एक्स है, अभी जो एक्स हो गया है उसमें हर जगह ये वायरल हुआ था, ठीक है, ये वीडियो कि यहाँ पे जो है ये प्रोसेस को मैनिपुलेट किया गया है। तो यही बोला जा रहा है कि after viewing the footage of the videographed electoral process the chief justice of India कौन है बच्चों, डीवाई चंद्रचूड़, ठीक है, the chief justice of India found it appalling, तो उसको जो है ऐसा लगा कि ये जो है गलत हुआ है कि दैट द प्रिसाइडिंग ऑफिसर, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर ये जो हर एक चीज को जो नजर रख रहा था जिसके ऊपर, वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर ही जो है वो गलत था, उसी ने जो है यहाँ पे जो है गलत इन्वॉल्वमेंट दिखाया। So has been appalling, appalling का मतलब क्या है, ये बहुत ही शॉकिंग है, ठीक है। तो जो यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का ये कहना है कि ये बहुत ही एक शॉकिंग चीज है कि जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर जिसके ऊपर ये पूरा दारोमदार था कि इसको सही से चलाना है, उसी जो है मतलब वही जो है यहाँ पे गलत तरीके से इन्वॉल्व हो गए। So that the presiding officer himself appeared to be defacing the ballots, तो ऐसा, तो ऐसा प्रतीत हुआ कि जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर हैं वो खुद जो है यहाँ पे बैलेट्स को जो है वो क्या कर रहे थे, वहां पे मैनिपुलेट कर रहे थे।
And termed it a mockery of democracy. And जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने ये कहा है कि ये जो है डेमोक्रेसी का मजाक उड़ाया जा रहा है यहाँ पे। तो डायरेक्टली देखो जो सुप्रीम कोर्ट है वो किसी का नहीं सुनता, कौन यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर है कौन प्रेसिडेंट है वो किसी का नहीं सुनेगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट का जो सीजीआई है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उसका अलग पावर होता है। तो उसने डायरेक्टली ये बोला है कि ये जो है ऐसा देखने से लग रहा है कि ये जो है डेमोक्रेसी का यहाँ पे जो है मजाक उड़ाया जा रहा है। Many had noted as soon as the election was called in favor of the BJP. तो बोला जा रहा है कि बहुत लोगों ने ये नोट किया है कि as soon as जो यहाँ पे जो इलेक्शन है जैसे ही वो बीजेपी के फेवर में गया, was called in favor of the BJP that it was a travesty, कि ये जो है इसको जो है जो जैसा होना चाहिए था वैसा हुआ नहीं है, that it was a travesty that took place on January 30, जो कब हुआ, जनवरी 30 को हुआ। As 8 votes cast by elected councillors were declared invalid, क्योंकि यहाँ पे क्या है जो 8 वोट है जो काउंसिलर्स ने वहाँ पे जो, जो वोट दान किया था उसको जो है क्या कर दिया, उसको इनवैलिड घोषित कर दिया, ठीक है। The election held on January 30 itself was based on a direction from the Punjab and Haryana. तो बोला जा रहा है कि जो इलेक्शन जो हुआ था, ठीक है, जनवरी 30 को, तो वो इटसेल्फ जो है वो एक डायरेक्शन के बेसिस पे हुआ था। किस, ये डायरेक्शन कौन प्रोवाइड किया था, Punjab and Haryana high court, ठीक है। उसने ये कहा था कि जनवरी 30 को जो है यहाँ पे इलेक्शन होगा। Earlier it was due to be held on January 18। पहले ये होने वाला था कि जनवरी 18 को इलेक्शन होने वाला था, बट बाद में जो है उसको जनवरी 30 को कर दिया। But it was deferred to February 6 at the last minute. But देखो सबसे पहले क्या हुआ था कि जनवरी 18 को होने वाला था, फिर जो है उसको फरवरी 6 को पोस्टपोन कर दिया गया। कि इस बात पे पोस्टपोन कर दिया कि ये डिस्क्लोज किया गया था कि जो अनिल मसीह है, जो एक नॉमिनेटेड काउंसिलर है and BJP minority wing functionary, जो बीजेपी का माइनॉरिटी विंग से जो बिलोंग करता है, उसका जो है तबीयत खराब हो गया, इसीलिए इसको जनवरी 18 से इसको पोस्टपोन किया गया था फरवरी 6 में। बट कोर्ट ने यहाँ पे इंटरवीन किया, Punjab and Haryana high court ने यहाँ पे इंटरवीन किया एंड उनका ये कहना है कि नहीं, आपको जनवरी 30 को ही यहाँ पे इलेक्शन करवाना है, एंड उसी वजह से जो है जनवरी 30 को यहाँ पे इलेक्शन हुआ। However thanks to the court's intervention, तो यहाँ पे ऑथर कह रहा है कि हाउएवर ये कोर्ट का इंटरवेंशन के वजह से ही हम लोगों को क्या देखने को मिला कि it was advance to January 30, इसे जो है जनवरी 30 की ओर जो है इसको लेकर गया। The Congress and the Aam Aadmi Party alleged that the election was put off only because two parties, तो बोला जा रहा है कि जो कांग्रेस है एंड जो आम आदमी पार्टी है उन्होंने ये दोषी ठहराया है कि जो इलेक्शन है उसे पोस्टपोन इसलिए किया गया। पुट ऑफ का मतलब क्या है, पोस्टपोन करना, ध्यान में रखना बच्चों, पुट ऑफ का मतलब क्या है, पोस्टपोन करना, ये क्या है, फ्रेजल वर्ब है कि जो इलेक्शन है उसे पोस्टपोन इसलिए किया गया only because two parties which were contesting jointly were set to win. अब कांग्रेस एंड आम आदमी पार्टी का ये कहना है कि यहाँ पे इलेक्शन को पोस्टपोन इसलिए किया गया क्योंकि कांग्रेस एंड आम आदमी पार्टी जो एकजुट होकर यहाँ पे लड़ रहे थे वो लोग जीतने वाले थे, इसीलिए इस डर के वजह से जो है इसको पोस्टपोन किया गया। आम आदमी पार्टी हैज 13 मेंबर्स, तो वो ये बोला जा रहा है कि आम आदमी पार्टी के 13 मेंबर्स हैं and the Congress 7 in corporation, and Congress के जो है 7 यहाँ पे मेंबर्स हैं कॉर्पोरेशन में। But the Aam Aadmi Party candidate Kuldeep Kumar polled only 12 votes, but Aam Aadmi Party के जो कैंडिडेट हैं उसको कितना यहाँ पे वोट यहाँ पे मिला, 12 वोट यहाँ पे मिला, with 8 votes being declared invalid. अब देखो टोटल कितने थे, 13 और यहाँ पे 7 20, बट यहाँ पे जो है सिर्फ कितना मिला यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ जो है 12 वोट्स को यहाँ पे कैलकुलेट किया गया, बाकी जो 8 वोट्स हैं उसको इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया गया। अब इसी में तो घपला नजर आ रहा है कि 8 वोट्स को क्यों यहाँ पे जो है इनवैलिड डिक्लेयर किया गया, उसके बारे में कोई भी जो है यहाँ पे अता पता है ही नहीं। So mister Sonkar with 16 votes was declared the winner. अब हुआ क्या कि जो सोनकर है जिसके पास 16 वोट्स थे उसको विनर डिक्लेयर कर दिया गया, बट ये जो 8 वोट्स है ये इनवैलिड क्यों है उसके बारे में कोई भी बातचीत नहीं हुआ। ये हम लोग पढ़ेंगे अभी सेकंड पैरा में। क्या बोला जा रहा है कि the mayor is chosen by the 35 elected councillors. तो बोला जा रहा है कि जो मेयर है इसे जो है 35 इलेक्टेड काउंसिलर्स द्वारा इसे जो है चूज किया जाता है, and the member of parliament for Chandigarh कि एक एमपी रहता है एंड 35 काउंसिलर द्वारा जो है यहाँ पे मेयर को चुना जाता है। टोटल जो है 36 लोग हैं, ठीक है। A simple method for a for a comparatively small elected body choosing its mayor is by a show of hands और the members rising in support of the respective candidates. तो बोला जा रहा है कि जो सिंपल मेथड है, ठीक है, सिंपल मेथड है for a comparatively small elected body कि वो जो है जब ये मेयर चूज करता है, ऐसा लगता है कि हम लोग ये डायरेक्टली एस्टिमेट कर सकते हैं कि कौन कितना जीतने वाला है वोट, ठीक है, क्योंकि ये क्या है स्मॉल बॉडी है, अब ये स्मॉल इलेक्टोरल प्रोसेस है, अब इसमें जो है डायरेक्टली कोई भी जो है ये भांप सकता है कि कौन यहाँ पे जीतेगा। अब ऑलरेडी ये पता था कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी यहाँ पे जीतने वाले हैं, बट यहाँ पे जो 8 वोट्स का यहाँ पे जो इनवैलिड घोषित किया गया उसी के वजह से जो है ये पूरा मामला पलट गया। That they had to record their preferences through voting slips. तो बोला जा रहा है कि जो वहां पे जो काउंसिलर्स हैं वो लोग जो है अपना जो है प्रेफरेंसेस है उसको क्या है वोटिंग स्लिप के थ्रू वहां पे पुट करते हैं। Indicates that there was suspicion of possible cross voting. अब ऐसा प्रतीत हुआ कि यहाँ पे जो है क्रॉस वोटिंग भी हुआ है। What made the process dubious, अब ये, अब ये बोला जा रहा है कि ये इस प्रोसेस को और डाउटफुल क्या बनाता है। डूबियस का मतलब क्या, डाउटफुल, कि ये प्रोसेस को डाउटफुल क्या बनाता है कि वाज that mister मसी, जो मिस्टर मसी है who presided over the election. तो बोला जा रहा है कि अभी हम लोगों ने शुरुआत में देखा था ना कि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि ये बहुत ही शॉकिंग बात है कि जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वही इसमें मिले हुए हैं। तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर का नाम क्या है, मिस्टर मसी। तो ये बात में जो है बहुत ही शॉकिंग चीज है कि वो वो व्यक्ति जो यहाँ पे प्रिसाइडिंग ऑफिसर थे mister Masih who presided over the election was accused of not showing the invalid ballot papers to the candidates की उनके ऊपर ये आरोप लगा कि उन्होंने जो है ये इनवैलिड बैलेट पेपर को कैंडिडेट को दिखाया ही नहीं कि वो इनवैलिड बैलेट पेपर के साथ हुआ क्या, उसके ऊपर जो है कोई भी यहाँ पे बात नहीं हुआ है। As a result, no one knew why exactly these votes, presumably those that ought to have gone to Aam Aadmi Party candidate, were declared invalid. अब ये बोला जा रहा है कि ये किसी को पता ही नहीं है कि वो वोट जिसको ऐसा लग रहा था कि ये आम आदमी पार्टी के पास ही जाने वाला था ये वोट, ठीक है, जिससे क्या आम आदमी पार्टी जीत जाते, कि उसके साथ हुआ क्या है, ठीक है, तो इसके बारे में किसी को अता पता ही नहीं है। तो जो जो वोट को, ठीक है, जो, जो आम आदमी पार्टी कैंडिडेट के पास जाने वाला था उसको जो है इनवैलिड डिक्लेयर किया गया। द एपेक्स कोर्ट, यानी कि एपेक्स का मतलब क्या है, सुप्रीम, तो सबसे बड़ा द एपेक्स कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट को कहा जा रहा है। The apex court has done the right thing in ordering the ballots and the records. तो बोला जा रहा है कि जो एपेक्स कोर्ट है उन्होंने जो है सही काम किया है कि उसने क्या किया है, उसने जो बैलेट बॉक्स है, ठीक है, जो बैलेट बॉक्स है एंड जो रिकॉर्ड्स है उसको जो है यहाँ पे क्या किया है, उसको यहाँ पे ऑर्डर किया है and handed over to the high court's registrar general and the proposed corporation meeting postponed until further orders. And उसको हैंड ओवर किया, किसको हैंड ओवर किया, हाई कोर्ट का रजिस्ट्रार जनरल को वो हैंड ओवर कर दिया बैलेट बॉक्स एंड जो भी वहां पे ऑर्डर्स थे। एंड ये प्रपोज किया कि जो कॉर्पोरेशन का जो मीटिंग है वो अभी पोस्टपोन हो जाएगा अनटिल फर्दर ऑर्डर, जब तक नोटिस ना आए तो। The development may concern only one municipal corporation. तो बोला जा रहा है कि जो डेवलपमेंट है वो इस बात को जो है चिंताजनक विषय पे डाल रहा है कि ये जो है सिर्फ एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को लेकर है in the country, but the idea that an election can be so brazenly, brazenly का मतलब इतना जो है शर्मनाक तरीके से, इतना ओपनली जो है इसको रिग किया गया है, has grave implication for the democracy. तो बोला जा रहा है कि देखो बात सिर्फ एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को लेकर नहीं है, बट बात यह है कि इतना ओपनली जो है यहाँ पे जो है वोट को यहाँ पे रिग किया गया, ये जो है हम लोगों का देश का जो डेमोक्रेसी है उसके लिए जो है ये गलत बात है। अब यहां पे ऑथर देखो क्या बोला है यहां पे कि अ पॉलिटिकल पार्टी, एक ऐसा political party seeking to be re-elected for a third consecutive term, कि एक ऐसा पॉलिटिकल पार्टी जो क्या है अभी तीसरी बार, ऐसा लग रहा है कि जो अभी तीसरी बार जीतने जा रहा है लोकसभा वोट को, यानी कि बीजेपी को यहां पे इनडायरेक्टली कहा जा रहा है कि ऐसा पॉलिटिकल पार्टी जो अभी तीसरी बार जो है जीतने वाला है अभी Lok Sabha term at the national level can not be can not be seen as manipulating any election in this manner. तो उसको जो है हम लोग ऐसे मैनिपुलेट करते हुए नहीं देख सकते कि ऐसा इतना बड़ा पार्टी जो अभी तीसरी बार जो है जीतने वाला है यहाँ पे आ, हमारा लोकसभा इलेक्शन, मतलब ये हम लोग भांप सकते हैं, तो उसके तरफ से इतना जो है गलत काम ये हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते।
Only a verdict invalidating the election, तो बोला जा रहा है कि ओनली एक ऐसा अगर कोई राय निकले कोर्ट के तरफ से जो इलेक्शन को इनवैलिडेट ठहरा दे, and ordering a fresh one with safeguards against manipulation, and तो बोला जा रहा है कि एक अगर ऐसा कोई अगर यहाँ पे वर्डिक्ट आ जाए कोर्ट के तरफ से, अगर ऐसा कोई अगर राय निकल के आए कि जहाँ पे जो पुराना जो इलेक्शन उसको इनवैलिडेट ठहरा दे एंड एक फ्रेश इलेक्शन को जो है यहाँ पे आ, होने के लिए अगर कोर्ट कह दे with safeguards against manipulation will be in the interest of justice, कि एक और अगर इलेक्शन हो जाए जहाँ पे ये हर एक चीज का ध्यान रखा जाए कि कोई भी मैनिपुलेशन ना हो, so that would be much better in terms of justice. तो यही कहा गया आज का फर्स्ट editorial में। ठीक है बच्चों, क्लियर है? अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि पहला editorial कैसा लगा। <coughs> चलो नेक्स्ट editorial में आ जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक्स रिलेटेड। क्या बोला जा रहा है कि म्यूसिंग्स, सबसे पहला जो है म्यूसिंग्स है। म्यूसिंग्स क्या नाउन है। म्यूसिंग्स का मतलब क्या है कि एक समय काल जहां पे क्या है हम लोग किसी भी चीज को सोच विचार कर सकते हैं किसी भी चीज के ऊपर। सो अ पीरियड ऑफ रिफ्लेक्शन और थॉट। Then manoeuvre, manoeuvre क्या है? नाउन है। मैनूवर क्या है? मूवमेंट दैट नीड्स केयर और स्किल। ऐसा मूवमेंट जिसमें क्या है कोई भी स्किल का जरूरत पड़ता है या फिर कोई केयर का, मान लो कोई भी चीज, मान लो उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस कर देना ताकि उस चीज में और इंप्रूवमेंट आ जाए, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग मैनूवर हम लोग कहते हैं। चलो नेक्स्ट क्या है? रेंड। रेंड क्या है? वर्ब है। रेंड का मतलब क्या है? किसी भी चीज को अपने कंट्रोल के अंडर में रखना, उसे जो है रेंड कहा जाता है। देन एल्यूसिव, एल्यूसिव जो है एडजेक्टिव है। एल्यूसिव का मतलब क्या है? ऐसा कोई चीज जिसे हम लोग पकड़ नहीं सकते, जिसे हम लोग खोज नहीं सकते, जिसे हम लोग सोच नहीं सकते, उसे हम लोग क्या कहेंगे? एल्यूसिव हम लोग कहेंगे। देन क्या है? प्रॉप है। प्रॉप का मतलब क्या है? ऐसा कोई चीज जो क्या है किसी चीज को सपोर्ट कर रहा है, ठीक है, कोई भी इंसिडेंट को सपोर्ट कर रहा है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? प्रॉप कहते हैं, ठीक है। प्रॉप क्या है? नाउन है। देन लास्टली क्या है? टैड। टैड का मतलब क्या है? बहुत ही कोई मान लो स्मॉल चेंज, उसे हम लोग क्या कहेंगे? उसे हम लोग टैड हम लोग कहेंगे। चलो आ जाते हैं आज का सेकंड editorial, बहुत ही यहाँ पे इंटरेस्टिंग editorial है एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या बोला जा रहा है कि मिंट स्ट्रीट म्यूजिंग, किसके ऊपर यहाँ पे थॉट्स हैं, थॉट प्रोसेस किसके ऊपर है? Mint street. मिंट स्ट्रीट किसे कहा जाता है कि ऐसा कोई जगह, ऐसा कोई जगह जहां से क्या है हम लोगों का कंट्री का पूरा इकोनॉमिक जो भी एक्टिविटीज हैं जहां से होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? Mint Street. So Mint Street musing यानी कि बातचीत किसके ऊपर होगा? मिंट स्ट्रीट के ऊपर होगा। On the interim budget and the RBI. तो मेन फोकस क्या है? अभी जो इंटरिम बजट पेश किया गया एंड आरबीआई के ऊपर जो है मेन यहाँ पे बातचीत होगा। The interim budget gives the central bank some more room to manoeuvre. तो बोला जा रहा है कि ये जो इंटरिम बजट है ये आरबीआई को जो है थोड़ा वक्त दे देता है, आरबीआई को थोड़ा सा समय प्रोवाइड कर रहा है कि वो जो है अपने पॉलिसीज में थोड़ा सा चेंज कर पाए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। The latest bi monthly meeting of the Reserve Bank of India's monetary policy committee. क्या बोला जा रहा है कि जो लेटेस्ट जो बाई मंथली मीटिंग है, बाई मंथली क्यों? क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है हर दो महीने में होता है, साल में छह बार होता है, ठीक है। जैसे अभी फरवरी में हुआ, फिर कब होगा? अप्रैल में होगा, फिर जून में होगा, फिर अगस्त में होगा, अगेन तुम्हारा जो है अक्टूबर में देखने को मिलेगा, देन दिसंबर, अगेन फरवरी। तो हर दो महीने में जो है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठता है। तो जो लेटेस्ट जो मीटिंग है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का, अच्छा बच्चों मेरे को ये बताना जरूर, ठीक है, कमेंट सेक्शन में कि मॉनेटरी पॉलिसी का मेन एम क्या है, ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी का मेन एम क्या है ये मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चलो, the latest bi monthly meeting of the Reserve Bank of India monetary policy committee whose outcomes, जिसका outcome will be revealed by RBI governor Shaktikanta Das on February 8, यानी कि कल जो है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने क्या डिसीजन लिया उसका आउटकम हम लोगों को कल देखने को मिलेगा, is widely expected to result in a status quo. तो बोला जा रहा है कि हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं इससे क्या है, जो स्टेटस अभी जो करंट स्टेटस है उसमें जो है कुछ चेंजेस देखने वाले हैं, किसमें, on interest rate yet again. तो बोला जा रहा है कि हम लोग जो है इसमें जो है हम लोग जो करंट स्टेटस में जो इंटरेस्ट रेट्स में जो चेंजेस हैं, जो अभी करंट स्टेटस हैं, उसमें कोई भी जो है डिफरेंसेस हम लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं based on the latest monetary policy committee. At its last review in early December, अब देखो हर दो महीने में होता है तो लास्ट दिसंबर में हुआ था, वही सेम 6 से 8 दिसंबर। तो यही बोला जा रहा है कि एज इट्स लास्ट रिव्यू, जो लास्ट में जो कहा था इन अर्ली दिसंबर में, 5 ऑफ द 6 एमपीसी मेंबर्स, देखो एमपीसी यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में 6 मेंबर्स होते हैं, 3 आरबीआई की तरफ से होते हैं, 3 जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से होते हैं। तो यही बोला जा रहा है कि ये जो 6 मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर्स थे उनमें से 5 जो मेंबर्स हैं had voted to persist with the withdrawal of accommodation stance. अब विड्रॉवल ऑफ एकोमोडेशन किसे कहा जाता है, ध्यान से सुनना बच्चों, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के कुछ स्टांसेस होते हैं, ठीक है, उनमें से एक स्टांस जो है विड्रॉवल ऑफ एकोमोडेशन स्टांस है, जहां पे क्या है आरबीआई ये चाहता है कि हमारे इकोनॉमी में मनी फ्लो बरकरार रहे, इंटरेस्ट रेट को आरबीआई बढ़ाना नहीं चाहता। देखो रेपो रेट को अगर बढ़ा देगा ना तो अल्टीमेटली लिक्विडिटी कम हो जाएगा मार्केट से, तो आरबीआई जो है रेपो रेट को बढ़ाना नहीं चाहता या फिर जो इंटरेस्ट रेट है उसको बढ़ाना नहीं चाहता। किस मकसद से? कि मार्केट में मनी फ्लो जो है बरकरार रहे, उसी मकसद से जो है आरबीआई यहां पे मेंटेन करना चाहता है, उसे कहा जाता है विड्रॉवल ऑफ एकोमोडेशन। इसका ऑपोजिट क्या हो जाता है? इसका ऑपोजिट हो जाता है हॉकिश, हॉकिश एकोमोडेशन, हॉकिश, ठीक है, ये भी एक टर्म है हॉकिश। हॉकिश एकोमोडेशन का मतलब क्या है कि जहां पे आरबीआई का मेन मकसद क्या है कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जो है डायरेक्टली जो है इंटरेस्ट रेट को हम लोग बढ़ा देंगे एंड इससे क्या है मार्केट से लिक्विडिटी को कम कर देंगे। यानी कि हॉकिश एकोमोडेशन का मेन यहाँ पे एम है इन्फ्लेशन को कैसे हम लोग कम से कम, इसमें रखें, कम से कम परसेंटेज में हम लोग रखें, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो लास्ट जो दिसंबर में यहाँ पे जो बातचीत हुआ है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में, वहां पे 6 मेंबर्स में से 5 मेंबर ने ये कहा है कि हम लोग का जो स्टांस रहेगा वो क्या रहेगा, विड्रॉवल ऑफ एकोमोडेशन स्टांस, यानी कि मार्केट में मनी फ्लो बरकरार रहे।
Stance and the panel had raised its GDP growth. तो बोला जा रहा है कि जो आरबीआई पैनल ने, वहां पे जो एमपीसी पैनल है, उन्होंने जीडीपी ग्रोथ को जो है यहाँ पे कितना फोरकास्ट किया है for the year to 7%, कि इस साल में ये जो financial year up to 31 March जो जीडीपी ग्रोथ है वो कितना देखने को मिलेगा अंटिल 7% फ्रॉम 6.5%। बच्चों मेरे को कमेंट सेक्शन में चाहिए कि जीडीपी का डेफिनेशन चाहिए मेरे को कमेंट सेक्शन में कि जीडीपी किसे कहा जाता है, ठीक है। Hopes of a stance shift to neutral are slim. तो बोला जा रहा है कि ऐसा कोई जो है होप यानी कि आशा कि जो एकोमोडेशन है वो न्यूट्रल हो जाए। न्यूट्रल का मतलब क्या है, जहां पे आरबीआई का जो है ना ही इंटरेस्ट रेट बढ़ाने में कोई ध्यान हो, ना ही इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में कोई ध्यान हो, उसे कहा जाता है न्यूट्रल स्टांस, ठीक है। तो ये बोला जा रहा है कि ऐसा कोई न्यूट्रल स्टांस के तरफ अगर आरबीआई इंक्लाइन करेगा उसके तरफ हम लोग कुछ कह नहीं सकते एंड उसके तरफ कोई आशा हम लोग कर भी नहीं सकते। तो वही बोला जा रहा है कि hopes of a stance shift to neutral are slim, वो जो है बहुत ही कम है जो उसके ऊपर जो आशा है। But it would be instructive to see if the growth estimate is revisited. तो बोला जा रहा है कि ये जो है इंस्ट्रक्टिव है ये देखने में कि जो ग्रोथ एस्टिमेट है उसे रिविजिट करेगा कि नहीं in the light of the NSO यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस प्रोजेक्शन, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले नेशनल स्टैटिस्टिक जो स्टैटिस्टिकल ऑफिस है उसका प्रोजेक्शन में ही हमें देखने को मिला था, जनवरी का ही न्यूज है कि जो हम लोग का जीडीपी ग्रोथ है वो कहता है 7.3% ग्रोथ हमें देखने को मिलेगा। तो ये बोला जा रहा है कि क्या उसके दौरान जो नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस का यहाँ पे जो रिपोर्ट है कि हम लोग का जीडीपी ग्रोथ जो 7.3% हमें देखने को मिलेगा, क्या उसके अंडर में क्या कोई चेंज करेगा, ये जो है देखने लायक बात है। द यूएस फेडरल रिजर्व, अब देखो यूएस फेडरल रिजर्व क्या है, यूएसए का सबसे बड़ा जो है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि एपेक्स जो बैंक है, जैसे इंडिया का है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो यूएस का है जो है फेडरल रिजर्व। तो बोला जा रहा है कि US Federal Reserve held interest rate for the fourth straight review last week. तो बोला जा रहा है कि जो इंटरेस्ट रेट है उसको जो है चेंज नहीं किया है यूएस फेडरल रिजर्व ने, ठीक है। And the chairman Jerome Powell was vague about the proximity of much anticipated rate cuts this year. And जो यहाँ पे जो एंड यहाँ पे जो जीरोम पावल है, जीरोम पावल कौन है, चेयरमैन है किसका, यूएस फेडरल रिजर्व का। बच्चों ये इंपॉर्टेंट बन जाता है कि यूएस फेडरल रिजर्व का चेयरमैन कौन है, तो नाम याद रखना जीरोम पावल। वो जो है इस बात पे क्लैरिटी नहीं दे पाए हैं। वेग का मतलब क्या है, without any clarity. So was vague about the proximity of much anticipated rate cuts this year. अब यहाँ पे यूएस फेडरल रिजर्व के साथ क्यों यहाँ पे लिंक किया जा रहा है, क्योंकि हम लोगों का यहाँ पे जो भी आरबीआई का जो भी स्टांस होता है ना, हम लोग का जो इकोनॉमिक जो हम लोगों का जो टेंडेंसी है वो क्या है, यूएस में जो भी टेंडेंसी होगा वही सेम चीज जो है ऑलमोस्ट इंडिया में अपनाया जाता है। यूएसए में मान लो रेपो रेट बढ़ा दिया गया तो इंडिया में भी चांसेस हैं कि वो रेपो रेट बढ़ा देंगे। यूएसए में मान लो अगर रेपो रेट घटा दे तो यहाँ पे भी चांसेस हैं कि वो हमें जो है आरबीआई की तरफ से वही सेम स्टांस देखने को मिलेगा। तो वही बोला जा रहा है कि इस बात पे जीरोम पावल का जो है कोई भी क्लैरिटी नहीं है कि जो मच एंटिसिपेटेड जो रेट कट्स हैं उसके ऊपर जो है कोई भी यहाँ पे क्लैरिटी नहीं है कि असल में रेट कट्स होगा कि नहीं। Seeking more data to establish that inflation had been reined in sustainably, जहां पे क्या है हम लोगों को और डेटा का जरूरत है कि क्या हम लोग इन्फ्लेशन को क्या सच में क्या हम लोग कंट्रोल कर पाए कि नहीं, ठीक है। इन सस्टेनेबली, रेंड का मतलब क्या है, कंट्रोल करना। इंडियाज पॉलिसी मेकर्स, इंडिया के जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जैसे मान लो आरबीआई हो गया, India's policy makers may not take a direct cue from the US Federal Reserve. तो बोला जा रहा है कि जो इंडिया के जो पॉलिसी मेकर्स हैं, ठीक है, वो क्या है डायरेक्टली, वो क्या है डायरेक्टली कोई भी जो है यहाँ पे हिंट या फिर डायरेक्टली कोई भी जो है चीज वहां पे यूएस फेडरल रिजर्व से नहीं लेंगे, ये जो है ऑथर का कहना है। But the concerns are similar as governor Shaktikanta Das had articulated in December. But जो इन्फ्लेशन का जो कंसर्न है वो क्या है, यूएस फेडरल रिजर्व में भी जितना यहाँ पे कंसर्न है, इंडिया में भी उतना ही कंसर्न है, जो क्या है जो शक्तिकांत दास ने ऑलरेडी दिसंबर में ऑलरेडी यहाँ पे हम लोग के सामने पेश किया है। The 4% inflation target remains elusive for now. Elusive का मतलब क्या है, बहुत ही दूर रहना। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो 4% इन्फ्लेशन टारगेट है, देखो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का टारगेट कितना है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का टारगेट है 4% प्लस माइनस 2%, ठीक है। जो 4% प्लस माइनस 2% यानी कि जो 4% का जो टारगेट है वो जो है अभी बहुत ही दूर है। December inflation rate hit a 4 month high of 5.7%। तो ये बोला जा रहा है कि जो दिसंबर का जो इन्फ्लेशन रेट जो है वो क्या है, 4 महीने में सबसे ज्यादा 5.7% हम लोगों को देखने को मिला है। The Reserve Bank of India expects inflation to average 5.2%। तो बोला जा रहा है कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो ये एक्सपेक्ट करता है कि हम लोग का जो इन्फ्लेशन है उसका एवरेज कितना देखने को मिलेगा, 5.2% इन दिस क्वार्टर, इस क्वार्टर में, यानी कि ये जनवरी टू यो मार्च वाला जो क्वार्टर है इसमें हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Which it only expects to cool to four point, uh, to four percent in the July September phase. तो ये बोला जा रहा है कि आरबीआई का यहाँ पे जो टारगेट है 4% इन्फ्लेशन का, ये जो है तभी आ सकता है जब नेक्स्ट फिस्कल ईयर में जुलाई सितंबर वाला क्वार्टर में हम लोग ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Providing a window for a rate cut consideration if the monsoon is normal. तो बोला जा रहा है कि अगर मॉनसून अगर सही होगा, देखो मॉनसून अगर सही होगा अल्टीमेटली क्या है, जो फूड सेक्टर में क्या है इन्फ्लेशन हमें कम देखने को मिलेगा, देन अल्टीमेटली जो है हम लोग ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो रेट कट हमें देखने को मिले, एंड रेट कट देखने को मिलेगा तो अल्टीमेटली मार्केट में लिक्विडिटी हम लोग जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो ग्रोथ है हम लोग और एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इन्फ्लेशन भी कंट्रोल में आ जाएगा। फिर क्या बोला जा रहा है नेक्स्ट पैरा में कि finance minister Nirmala Sitharaman interim budget, कि फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन का यहाँ पे जो इंटरिम बजट हुआ फॉर 2024-25, हाउएवर Could give the central bank, however ये जो है सेंट्रल बैंक वो क्या प्रोवाइड कर सकता है, some more room to ease liquidity constraints in the economy, कि वो जो है, आ, अब देखो यहाँ पे जो इंटरिम बजट है इससे जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को थोड़ा सा जो है रूम मिल जाता है, थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। किस बात पे कि वो जो है लिक्विडिटी को थोड़ा बहुत जो है ईज कर सकता है, यानी कि मार्केट में लिक्विडिटी को और थोड़ा सा छोड़ सकता है, ठीक है, जो लिक्विडिटी कंस्ट्रेंट्स है उसको थोड़ा सा इजी कर सकता है। While the government did not provide a prop, but government ने कोई भी जो है सपोर्ट प्रोवाइड नहीं किया है फॉर वीक कंजम्पशन ट्रेंड्स, क्योंकि गवर्नमेंट का यह कहना है कि जीडीपी बहुत ग्रो कर रहा है बट कंजम्पशन जो कम है उसके अगेंस्ट में कोई भी जो है सपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ से देखने को नहीं मिला है। And it is also not adding to the inflation pressures, and ये जो है इन्फ्लेशन प्रेशर के ऊपर भी जो है ये कुछ ऐड नहीं कर रहा है। A stronger than expected pursuit of fiscal consolidation, तो बोला जा रहा है कि एक जो स्ट्रॉन्गर देन एक्सपेक्टेड मतलब जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है उससे भी जो स्ट्रॉन्गर एक फिस्कल कंसोलिडेशन, यानी कि हर एक चीज को मिलकर हम लोग का इकोनॉमी को जो स्ट्रॉन्ग बनाने का यहाँ पे जो दावा यहाँ पे जो किया जा रहा है in this year and the next, and a promise to lower gross market borrowings, and ये जो बोला जा रहा है एंड ये जो प्रॉमिस किया जा रहा है, ठीक है, कि जो ग्रॉस मार्केट बोरोइंग्स है उसको कम किया जाएगा from 15 lakh crore this year to a tad to a less over than 14 lakh crore in 2025, कि ये बोला जा रहा है कि एंड ये जो प्रॉमिस किया गया है कि हम लोगों का जो ग्रॉस मार्केट बोरोइंग है, हम लोग जो बाहर से जो बोरो कर रहे हैं तो वो जो है पहले कितना था 15.4 लाख करोड़ से ये थोड़ा बहुत कम होके ये जो 14 लाख करोड़ जो हम लोग बाहर से बोरो करेंगे शुड हेल्प, ये जो है हेल्प करेगा। The finance, the finance minister asserted that this will free up more credit for the private sector now, कि इससे जो है प्राइवेट सेक्टर के लिए बहुत सारा जो है लोन्स, बहुत सारा जो है पैसा यहाँ पे जो है फ्री अप हो जाएगा। That industry is beginning to invest at a scale, कि जो इंडस्ट्री है वो जो है एक स्केल में जो है वो क्या है इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर रहे हैं। Gross market borrowings as the share of the fiscal deficit, तो बोला जा रहा है कि जो ग्रॉस मार्केट बोरोइंग्स है जो क्या है एज अ शेयर है किसका, of the fiscal deficit. Fiscal deficit का मतलब क्या है, जहां पे एक्सपेंडिचर, अ, बच्चों ज्यादा होता है रेवेन्यू से, उसे हम लोग क्या कहते हैं, फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। तो वही बोला जा रहा है कि जो ग्रॉस मार्केट बोरोइंग्स है, जो ओवरऑल जो मार्केट बोरोइंग्स है as a share of the fiscal deficit, क्योंकि देखो जितना ज्यादा एक्सपेंडिचर होगा उतना ही, अ, जो है हम लोग का फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा, एंड जितना बोरो करेंगे बाद में इंटरेस्ट भी पे करना है तो अल्टीमेटली जो है हम लोग का फिस्कल डेफिसिट बढ़ जाता है जब हम लोग, अ, बोरो ज्यादा करते हैं। Will also drop below 84% from 89% this year. तो ये बोला जा रहा है कि जो फिस्कल डेफिसिट है, ठीक है, जो, अ, जो, अ, जिसके ऊपर डिपेंड करता है क्या, ये ग्रॉस मार्केट बोरोइंग्स के ऊपर जो फिस्कल डेफिसिट डिपेंड करता है वो भी 89% से कम होकर 84% हमें देखने को मिलेगा। With foreign capital inflows into Indian government bonds, तो बोला जा रहा है कि जो फॉरेन कैपिटल इनफ्लोज यानी कि बाहर से जो इंडियन गवर्नमेंट बॉन्ड्स में यहाँ पे जो इन्वेस्ट किया जा रहा है, likely to spike following their inclusion in global bond indices. तो बोला जा रहा है कि ऐसा लग रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये जो है जो ग्लोबल बॉन्ड जो इंडेक्स है उसको जो है क्या करेगा, उसको यहाँ पे जो है स्पाइक करेगा। And banks which are the major holders of the securities, and ये जो बॉन्ड्स हैं, ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं, ये मेनली किसके पास है, बैंक्स के पास है। तो यही जो बैंक्स हैं जिसके पास सबसे ज्यादा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं, and are facing elevated credit to deposit ratio growth rates, and वो क्या कर रहा है, वो जो है अभी जो क्रेडिट ग्रोथ जो है वो बैंक्स फेस कर रहे हैं कि और ज्यादा क्रेडिट ग्रोथ जो है हमें देखने को मिल रहा है मार्केट में, कि जो लोग ज्यादा से ज्यादा जो है यहाँ पे क्या कर रहे हैं, लोन ले रहे हैं, should get more space to lend, तो उसको जो है और ज्यादा यहाँ पे जो है स्पेस मिलेगा कि बैंक जो है और ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे जो है लेंड कर सकता है। Economist expect this to help lower borrowing cost for the entire economy. Economist जो है वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इससे जो है जो बोरोइंग कॉस्ट है वो कम हो जाएगा फॉर द एंटायर इकोनॉमी, पूरा इकोनॉमी के लिए। यील्ड्स ऑन गवर्नमेंट बॉन्ड्स, तो बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट बॉन्ड से जो रिटर्न्स आ रहे हैं, यील्ड का मतलब क्या है, रिटर्न्स, तो ये बोला जा रहा है कि जो रिटर्न्स हमें देखने को मिलेगा गवर्नमेंट बॉन्ड से have already dropped from 7.14% ahead of the budget to about 7.05%, कि उससे जो रिटर्न है वो ऑलरेडी जो है कम होता हुआ हमें दिख रहा है, ठीक है, बजट से पहले ही, बजट से पहले कितना था 7.14% एंड वहां से कम होकर 7.05% हमें देखने को मिल रहा है, and could drop further, and ये जो है और भी जो है ये नीचे जा सकता है, even as the systemic liquidity has improved a tad, कि अगर मान लो जो सिस्टमिक जो लिक्विडिटी है मार्केट में, इकोनॉमी में जो लिक्विडिटी है वो मान लो अगर इंप्रूव भी होता है, ठीक है, थोड़ा बहुत भी अगर इंप्रूव होता है, टैड का मतलब क्या है, लिटिल, अगर थोड़ा बहुत भी अगर इंप्रूव होता है फिर भी जो है गवर्नमेंट बॉन्ड में हमारे जो रिटर्न है वो जो है कम होता हुआ हमें दिखेगा। And for main street hawks, यानी कि जो हम लोग का जो इकोनॉमिक जो स्ट्रीट है, ठीक है, यानी, यानी कि हम लोग का जो, आ, मेन स्ट्रीट का मतलब क्या है, ऐसा जगह जहां से कि हम लोग का पूरा इकोनॉमी जहां से यहाँ पे काम करता है, तो वहां पे जो नजर टिका के यानी कि जो रेगुलेटर्स जो बैठे हैं, हॉक्स का मतलब क्या है, जो रेगुलेटर्स यहाँ पे बैठे हैं, ठीक है, हमारे इकोनॉमी के जो रेगुलेटर्स यहाँ पे बैठे हैं, for the main street hawks that is no small comfort. तो बोला जा रहा है कि यहाँ पे ये जो, आ, हम लोग का लिक्विडिटी इंप्रूव होगा बट हम लोग का गवर्नमेंट का यील्ड जो है ये कम हो जाएगा, हम लोग का फिस्कल डेफिसिट जो है थोड़ा बहुत कम होगा। ये असल में जो है मेन स्ट्रीट हॉक्स यानी कि जो रेगुलेटरी जो बॉडीज हैं, जो रेगुलेटर्स हैं, उसके लिए जो है ये कंफर्ट प्रोवाइड नहीं करेगा। तो यही कहा गया है आज का सेकंड editorial में। तो बच्चों ये जरूर बताना कि आज का editorial का सेशन कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर कोई डाउट भी होता है तो वहां पे जरूर लिखना, इंस्टेंट जो है मैं वहां पे रिप्लाई दे दूंगा। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।